खिड़की के कांच के हिस्से का ऊंचाई और चौड़ाई का अनुपात तीन बटा दो है। तो यहाँ पे एक खिड़की हमें दी गई है, इसमें ये कांच का हिस्सा है जिसकी ऊंचाई और चौड़ाई का जो अनुपात है वो तीन बटा दो है। इसलिए कांच के हिस्से की ऊंचाई को तीन एक्स और चौड़ाई को दो एक्स से व्यक्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो कांच का हिस्सा है इसकी ऊंचाई को, इसकी ऊंचाई को हम व्यक्त कर सकते हैं तीन एक्स से। तो ये ऊंचाई व्यक्त हो गई तीन एक्स से, और जो चौड़ाई है उसे हम दो एक्स से व्यक्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर चौड़ाई को, ये जो चौड़ाई है इसे मैं यहाँ व्यक्त कर देता हूँ दो एक्स से। खिड़की के लकड़ी का हिस्सा पूरी ऊंचाई में आठ इंच और चौड़ाई में सात इंच जोड़ देता है। तो यहाँ पर ऊंचाई में ये देख रहे हो तो लकड़ी का जो हिस्सा है ये पूरी ऊंचाई में आठ इंच जोड़ देता है। तो कांच की कुल ऊंचाई थी तीन एक्स और उसमें ये जो लकड़ी का हिस्सा है ये आठ इंच और जोड़ देता है। तो ये जो पूरी ऊंचाई हो जाएगी, ये कुल ऊंचाई हो जाएगी तीन एक्स धन आठ। और उसी तरह से कांच के हिस्से की चौड़ाई थी दो एक्स और ये जो लकड़ी का जो और जो भाग है और जो हिस्सा है ये पूरी चौड़ाई में सात इंच और जोड़ देता है। तो यहाँ पर ये जो पूरी ऊंचाई जो है वो हो जाएगी दो एक्स धन सात। खिड़की के पूर्ण क्षेत्रफल को दर्शाने के लिए एक बहुपद लिखिए और उसे सरल कीजिए। तो हमें चाहिए खिड़की का पूर्ण क्षेत्रफल। तो जो पूर्ण क्षेत्रफल होगा ये तो ये बाहरी क्षेत्रफल होगा। तो क्षेत्रफल को यहाँ पर मैं ए से दर्शा देता हूं जो एरिया के लिए होगा। और ये खिड़की यहाँ पर जो है ये आयत के रूप में है और जिसका जो क्षेत्रफल होता है वो होता है लंबाई गुणा चौड़ाई। तो यहाँ पर इसका जो पूर्ण क्षेत्रफल है वो हो जाएगा लंबाई जो है यहाँ पर तीन एक्स धन आठ और इसमें गुणा हो जाएगी इसकी चौड़ाई जो है दो एक्स धन सात। तो यहाँ पर हमने खिड़की के पूर्ण क्षेत्रफल को एक बहुपद से दर्शा दिया। चलिए अब इसे सरल भी कर लेते हैं। तो इसे सरल करने के लिए हम बंटन धर्म का उपयोग करते हैं, जहां पर सबसे पहले ये तीन एक्स को हम गुणा करेंगे इस कोष्ठक से और फिर इस धन आठ को गुणा करेंगे इस कोष्ठक से। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर पहले हम लेंगे तीन एक्स और उसको गुणा करेंगे दो एक्स धन सात से, और फिर हम लेंगे ये धन आठ, तो यहाँ पर आ जाएगा धन आठ और इसे हम गुणा करेंगे दो एक्स धन सात से।
अब आगे फिर से एक और बार हम बंटन धर्म का उपयोग करेंगे, जहां पर इस तीन एक्स को हम गुणा करेंगे दो एक्स से और फिर इस तीन एक्स को गुणा करेंगे इस धन सात से। तो यहाँ पर जब हम ये करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तीन एक्स गुणा दो एक्स ये हो जाएंगे कुल छः एक्स का वर्ग, तीन एक्स गुणा धन सात ये होगा धन तीन गुणा सात होगा इक्कीस, तो ये होगा इक्कीस एक्स। और उसी तरह यहाँ पर भी हम बंटन धर्म का उपयोग करेंगे तो आठ गुणा होगा दो एक्स से, फिर आठ गुणा होगा धन सात से। तो यहाँ पर धन आठ गुणा दो एक्स ये हो जाएंगे कुल धन सोलह एक्स, और आगे धन आठ गुणा धन सात ये कुल हो जाएंगे धन छप्पन। तो आखिर में इसमें एक और चरण हम ले लेते हैं, तो हमें यहाँ पर छः गुणा एक्स का वर्ग मिल रहा है, ये हो गया छः गुणा एक्स का वर्ग। आगे हमारे पास धन इक्कीस एक्स धन सोलह एक्स, इक्कीस और सोलह हो जाएंगे कुल सैंतीस, तो यहाँ पर है धन सैंतीस एक्स, और आखिरी में हमारे पास है धन छप्पन। तो यहाँ पर हमने खिड़की के क्षेत्रफल को एक बहुपद से दर्शा दिया और हमने इसे सरल भी कर दिया।